और अब खबर दॉलपुर से है जहाँ पर मा और बेटी ने ट्रेन के आगे कूट करकि आत्मत्या ग्रह कलेश के चलते आत्मत्या करने की वज़ा सामने आ रही है डंडोली निवासी जमुना देवी ने रात्री को बेटी के साथ आत्मत्या कर ली पुलिस ने दोनों के शवों को मनिया अस्पताल की मौर्चुरी में रखवा दिया है पुलिस अभी फिलाल पूरे मामले की जाज परताल कर रही है मनिया थाना इलाके के मनिया रेलवे स्टेशन के पास का ये मामला है ट्रेन के आगे कूद कर, एक माँ और बेटी ने आत्मत्या कर लिए ग्रह कलेश, बड़ा कारण जिसकी वज़े से माँ और बेटी दोनों ट्रेन के सामने कूद कर हमारी सेहुगी संतोश राज़ पूत जुड़ गये हैं हिलाके के रेजवेश टेशन का है जहां पर दंडोनी नवासी जमना बेवी और उसकी बच्ची ने ट्रेंग के आगे कूच कर आत्मात्या कर ली है के सास और बहु ए उसके बहु में पटाई कर दी ति जिसके चलते उन्हें डोनों ने परेंस की कूछ कर आज मत्य कर ली पुलिस ने मौक्ष के पोंच कर दोनों के सब्सक्राइब नेलिया है संतोष महिला और उसकी बेटी की कितनी उम्र बताई जा रही है और महिला के पती का इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ कहना है संतोष अभी फिलाल जो परिजन हैं उनके मताबिक क्या कहना है वो लोग क्या कह रहे हैं ठीके ग्रह कलेश हुआ लेकिन ऐसा क्या डिप्रेशन महिला या उसकी बेटी को एकदम से हुआ क्योंने आत्मत्या कर ली परिजनों से जो जानकारी मिली है उनका यही कहना है कि पाउकी और सास ननत्की लगाई हुई थी तो बहु ने सास और उसकी ननत्की पिटाई कर दी जिसके चलते दोनोंने ट्रेन के आगे कूद कर आत्मत्या की है चली शुक्रिया संतोष आपका तमाब जानकारियों के लिए तो एक महिला और उसकी बेटी ने ट्रेन के आगे कूद कर अपनी जान दे दी आत्मत्या का यह मामला है दो लोगोंने आत्मत्या की है परिवार के साथ जगड़ा होने के बाद माँ और बेटी ने ट्रेन के परिवार के साथ जगड़ा कर मा और बेटी आत्मत्या कर ली और जो माँ है उसकी उम्मर 50 वर्ष बताई जा रही है बताई जा रहा है कि ग्रह कलेश के चलते माँ और बेटी ने रेलवे स्टेशन पहुंचकर ट्रेन के आगे कूद कर अपनी जान दे दी पुलिस ने दोनों के शवों को भी फिलाल मनिया अस्पताल की मौर्चुरी में रखवा दिया है माँ और बेटी के स्विसाइट का मामला धॉलपूर में सामने आया है परिवार के साथ जगड़ा कर माँ और बेटी रेलवे स्टेशन पहुंची और वहां पर आत्मत्या कर आया है